Hello friends, welcome to Soniya's signature dishes. Bappa आ रहे हैं और उसी अवसर पे मैंने यहाँ पे rose gulkand Modak, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट है, उसकी रेसिपी झट से पाँच मिनट में कैसे बनाए दिखाई है। यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स हैं, ऐसे ही यूज़ करें। अभी हम ये ड्राई रोस्ट करेंगे ग्राम को, यानी इसको फुटाने भी कहते हैं, और इसको ड्राई रोस्ट करने के बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। उसी में डालेंगे शक्कर, ड्राई फ्रूट्स और इलायची की पाउडर और इसे भी ग्राइंड करेंगे। अगर आपको दाल को रोस्ट नहीं करना है तो स्किप करें। और अभी हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को ऐसे छान लेंगे फाइन पाउडर में और बाद में इसमें हम ऐड करेंगे बीटरूट का जूस, जो मैंने आपको बताया, नहीं तो रेड कलर भी ऐड कर सकते हो, थोड़ा सा रोज़ एसेंस, और उसी के साथ इसमें डालेंगे घी। मुझे यहाँ पे करीबन छः से सात टेबलस्पून घी लगा है। हमें चपाती के आटे की तरह इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। देखिए आपको मैं ऐसे दिखा रही हूँ प्रेस करके, बिल्कुल ऐसी। अभी गुलकंद जो हमने लिया है स्टफिंग के लिए, उसके छोटे-छोटे बॉल्स बना के साइड में रख दे। मोल्ड्स को अभी थोड़ा घी लगा के ऐसे ये जो मिश्रण है वो अच्छी तरह से दबा के इसको अंदर से ऐसा होल करके गुलकंद का स्टफिंग डाले, बंद कर दे और बाद में हमारे rose gulkand Modak बन के रेडी है। ये बप्पा के स्वादिष्ट Modak सिर्फ पाँच मिनट में बनते हैं और ये fireless cooking भी है। तो इस गणेश फेस्टिवल पे ये Modak अवश्य बनाएं। मेरी रेसिपी लाइक हुई तो शेयर करें और लाइक देना ना भूलें। बाय।